नमस्कार साथियों, IMT kharkhoda फेज वन के अंदर कौन-कौन सी कंपनियां आने वाली हैं उनके बारे में आज हम जिक्र करने वाले हैं। अगर बात करें IMT kharkhoda फेज वन के अंदर एक, एक हज़ार पाँच सौ चौहत्तर प्लॉट कंपनियों को दिए जा चुके हैं। आज हम जिक्र करने वाले हैं कि वो कौन-कौन सी कंपनियां हैं जो IMT kharkhoda के अंदर आने वाले समय में अपने उद्योग धंधों को स्थापित करने का कार्य करने वाली हैं, जिनके लिए हमारे पास 144 पेजों की पीडीएफ आ चुकी है और पीडीएफ आपको वीडियो के अंत में शो हो रहे नंबर पर कांटेक्ट करके व्हाट्सएप के माध्यम से हम देने का भी कार्य करने वाले हैं। तो Kharkhoda के अंदर पहले स्थान पर IMT kharkhoda में प्लॉट नंबर 5 के अंदर अगर बात करें जिस व्यक्ति ने अलॉट किए हुए हैं अश्वनी बाली जी द्वारा यहाँ पर मैन्युफैक्चर ऑफ रिहेलेशन प्रोडक्ट के लिए कंपनी के लिए आवेदन करने का कार्य किया गया है। दूसरे स्थान पर IMT kharkhoda में प्लॉट नंबर 6 के अंदर M S J J K P master batch private limited company plot number 6 के अंदर आने वाली है, जिसके लिए जो यहाँ पर आने वाले समय में मास्टर बैचेज और पॉलीमर से जुड़े कंपाउंड्स को बनाने का कार्य करने वाली है। तीसरे स्थान पर Kharkhoda क्षेत्र के प्लॉट नंबर 8 में M S S K wire and cable private limited company आने वाली है, जिसको manufacturing of wire drawing and enable यहाँ पर वायर बनाने का कार्य किया जाएगा। Kharkhoda क्षेत्र में चौथे स्थान पर प्लॉट नंबर 10 के अंदर एम एस डेविक इंडस्ट्रीज आने वाली है, जो इलेक्ट्रिक और होम अप्लायंसेस से जुड़ी कंपनी है। इसके बाद बात करें मारुति के नंबर अंदर प्लॉट नंबर 15 के अंदर M S N N P B Infracon private limited company आने वाली है, जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कि IT से जुड़ी कंपनी है। इसके बाद मारुति में प्लॉट नंबर 18 के अंदर M S Ravi paint pack private limited company आने वाली है, जो पेंट और पैकेजिंग का काम करने वाली है। इसके बाद मारु यहाँ पर IMT kharkhoda में प्लॉट नंबर 20 के अंदर मिस्टर रमेश कुमार पवार द्वारा आवेदन किया गया है, जो प्रिंटिंग और पैकेजिंग से जुड़ी कंपनी में काम करने वाले हैं। इसके बाद Maruti Plant नंबर 21 के अंदर यहाँ पर बात करें तो M S powers private limited company आने वाली है, जो M S tanks electric power distributor transformers को बनाने का कार्य करने वाली है। इसके बाद IMT kharkhoda में प्लॉट नंबर 24 के अंदर राकेश कुमार सिंघल द्वारा आवेदन किया गया है, जिनके अनुसार एस एस यूटिलिटीज के लिए यहाँ पर आवेदन किया गया है। प्लॉट नंबर 27 मारुति के नज़दीकी एरिया में IMT kharkhoda के अंदर मिस्टर नवीन मित्तल के द्वारा आवेदन किया गया है, जो Kharkhoda में footwear, safety harness, safety helmet, industry और रोड सेफ्टी से जुड़ी जैकेट्स को बनाने का कार्य करने वाले हैं। IMT kharkhoda के अंदर प्लॉट नंबर 28 के अंदर मिस्टर संजय अरोड़ा और सुनील अरोड़ा द्वारा आवेदन किया गया है, जो कि यहाँ पर कॉपर वायर एल्यूमिनियम से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। Imt kharkhoda के अंदर प्लॉट नंबर 31 जो कि अलॉट हो चुका है, उसको मिस्टर अंशुल गुप्ता के द्वारा अलॉट किया गया है। यह फुटवेयर मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा कार्य होने वाला है। मारुति के अंदर प्लॉट नंबर 32, इसके लिए पीयूष गोयल द्वारा आवेदन किया गया है, जो ऑटो पार्ट्स को बढ़ाने का कार्य करने वाले हैं। Kharkhoda के अंदर प्लॉट नंबर 33, यहाँ पर मिस्टर करण चौधरी और वृत्ति मलिक के द्वारा आवेदन किया गया है। ये प्लास्टिक प्रोडक्ट से जुड़े कार्य Imt kharkhoda में करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट नंबर 34, यह एमआरएस राजबाला एंड हिमांशु गर्ग के द्वारा आवेदन किया गया है, जिसमें फुटवेयर मैन्युफैक्चरिंग सेटिल फॉर लाइंस यहाँ पर मॉडलिंग से जुड़ी चीजें बनाने का भी कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर 35 IMT kharkhoda में मिस्टर प्रवीण कुमार और मुकेश कुमार के द्वारा आवेदन किया गया है। ये फुटवेयर और एक्सेसरीज से जुड़ा कार्य यहाँ पर करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट नंबर 36, यह आदर्श इंडस्ट्रीज के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है, जो फुटवेयर मैन्युफैक्चरिंग के साथ साथ यहाँ पर लाइनिंग और मॉडलिंग से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट नंबर 38 एमआरएस रेणु बंसल और बबीता कंसल द्वारा आवेदन किया गया है। ये मैन्युफैक्चरिंग फुटवेयर पार्ट्स और एक्सेसरीज को बनाने का कार्य IMT kharkhoda में करने वाले हैं। इसके बाद IMT kharkhoda में प्लॉट नंबर 40 जो है वो मिस्टर संजीव कुमार के नाम से आवेदन हुआ है, जिसमें मैन्युफैक्चरिंग फुटवेयर पार्ट से जुड़ा कार्य यहाँ पर होने वाला है। इसके बाद IMT kharkhoda में प्लॉट नंबर 42 जो MSAP flanks private limited के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है, यहाँ पर पी पाइप फिटिंग और अलाइड प्रोडक्ट से जुड़ा कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर 44 MSAAR enterprises के नाम से यह प्लॉट कटा है और यहाँ पर आइटम स्वीट्स और कैंडीज को बनाने का कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर 46 जो कि मिस्टर ऋषभ कटियाल और शिवम कटियाल के द्वारा आवेदन किया गया है, यहाँ पर फुटवेयर ईवा सीट्स को बनाने का भी कार्य किया जाएगा। इसके बाद IMT kharkhoda में प्लॉट नंबर सैंतालीस मिस्टर सुरेश चंद गोयल द्वारा आवेदन किया गया है, जो नमकीन, बेकरी, पल्स, स्पाइस और अलाइड प्रोडक्ट को बनाने का कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट नंबर 48 IMT kharkhoda में अशोक कुमार जैन और अनिल जैन द्वारा आवेदन किया गया है। ये यहाँ पर बात करें तो कोर वेडिंग वायर और अलाइड प्रोडक्ट को बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट नंबर उनचास यानी कि 49 IMT kharkhoda में मिस निशा जैन, स्वाति गोयल, दिव्या अग्रवाल, प्रियंका हेविलिया द्वारा आवेदन किया गया है। ये यहाँ पर सेटअप ईयू सीट्स को बनाने का कार्य करेंगे और फुटवेयर को सप्लाई करने का कार्य करेंगे। प्लॉट नंबर इक्यावन यह मिस्टर अमित कुमार के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है, जो यहाँ पर सर्जिकल डिस्पोजल कार्य को बनाने का कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट नंबर बावन, सतीश कुमार बात करें एलावदी के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है। ये यहाँ पर सीटिंग और प्रिंटिंग एल्यूफॉइल फ्लेक्सिबल फार्मास्यूटिकल से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट नंबर तिरपन, ये हरीश गुप्ता के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है और इसके लिए प्रपोज्ड जो एरिया होगा यह प्लास्टिक शीट से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट नंबर चौवन, यह मनदीप सिंह हुंजन के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है, जो स्पोर्ट्स से जुड़े जूते बनाने का कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट नंबर पचपन, यह रमेश कुमार रोहिला के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है, जो यहाँ पर पाइप्स और प्लास्टिक से जुड़ा गर्म वाटर हीटर इत्यादि, सोलर सिस्टम इत्यादि बनाने का कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट नंबर छप्पन, एम एस ग्लाइट पॉलीप्लास्ट के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है। ये फ्लोर मिल और अलाइड एक्टिविटीज से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। प्लॉट नंबर सत्तावन, मिस्टर जितेंद्र डेटवानी के नाम से रजिस्टर्ड है। ये touches include chargeable battery operated bulb इत्यादि को बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट नंबर अट्ठावन, आरती गुप्ता के नाम से रजिस्टर्ड है। ये सॉक्स और इस प्रकार के आइटम्स को बनाने का कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट नंबर उनसठ, मिस्टर करण छिकारा एंड श्रीमती ज्योति छिकारा के नाम से अलॉट हुआ है। ये यहाँ पर बॉक्सेस और पेपर से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट नंबर साठ, M S Jaiswal art press private limited के नाम से कटा है, जो कि मैन्युफैक्चरिंग, बॉक्सेस, पैकिंग और अलाइड से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद मारुति के नज़दीकी एरिया में IMT Kharkhoda में प्लॉट नंबर 62 जो कि M S S M S industries के नाम से अलॉट हुआ है। यहाँ पर हर प्रकार की फ्लेक्सिबल सीट्स को बनाने का भी कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर तिरसठ जो कि M S Onkar jewellers private limited के नाम से हुआ है। यहाँ पर कंपनी का प्रपोज रॉ मटेरियल और मेटल बार्स को बनाने का होगा। प्लॉट नंबर चौसठ यहाँ पर श्री बालाजी एंटरप्राइजेज के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है, जहाँ सीट्स और प्लास्टिक सीट्स को बनाने का कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर पैंसठ मिस्टर मनीष गोयल, यहाँ पर फ्लोर मिल और अलाइड एक्टिविटीज से जुड़ा कार्य किया जाएगा। Plot number 67 mister M R S Geeta Agarwal के नाम से रजिस्टर्ड है, जो कि मैन्युफैक्चरिंग और बॉक्सेज पैकेजिंग मटेरियल को बनाने का कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट नंबर 68 मिस्टर मोहन अग्रवाल के नाम से रजिस्टर्ड है। यह metal engineering product, metal fabrication और अलाइड एक्टिविटी से जुड़ा कार्य किया जाएगा।
यहाँ IMT Kharkhoda में प्लॉट नंबर सत्तर मिस्टर अंकित कुमार जैन के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है, जो यहाँ पर स्टील फैब्रिकेशन से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट नंबर बहत्तर M S Shivam plastic and Impex के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है। यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग और प्रोसेसिंग से जुड़ा कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर चौहत्तर यहाँ एम आर एस पूजा गुप्ता जो कि प्रिंटिंग और पैकेजिंग से जुड़ा मटेरियल का कार्य करने वाले हैं। इसके बाद IMT Kharkhoda में प्लॉट नंबर पिचहत्तर मिस्टर सुधीर गुप्ता के नाम से रजिस्टर्ड है, जो कि यहाँ पर independent unit of job fabrication और अलग अलग प्रकार के मैकेनिकल कार्य करने वाले हैं। प्लॉट नंबर 77 सतहत्तर M S silver line incorporation के नाम से रजिस्टर्ड हुआ है। यहाँ पर टेक्सटाइल फैब्रिकेशन से जुड़ा कार्य किया जाएगा। इसके बाद plot number 78 M S metro footwear industry जो कि फुटवेयर से जुड़ा कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर 79 IMT Kharkhoda के अंदर एम एस कुश गर्ग के नाम से रजिस्टर्ड है, जो कि प्लास्टिक पैकेजिंग फर्म फर्म का कार्य करने वाले हैं। इसके बाद plot number 80 M S Delhi electric auto private limited, ये मैन्युफैक्चरिंग इलेक्ट्रिक व्हीकल से जुड़े एक्सेसरीज का कार्य यहाँ पर किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर 81 दीपक गुप्ता के नाम से रजिस्टर्ड है, जो मैन्युफैक्चरिंग और पीवीसी पेपर से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद 82 एमएस बालाजी इम्पैक्स इंडिया, यहाँ पर प्लास्टिक और अदर प्रकार का कार्य भी किया जाने वाला है। इसके बाद plot number 84 MS B टेस स्ट्रिप्स प्राइवेट लिमिटेड, यहाँ पर सीआर स्ट्रिप और अदर अलाइड प्रोडक्ट से जुड़ा कार्य किया जाएगा। इसके बाद हम बात करें प्लॉट नंबर 85, यहाँ एमएस नीलकंठ पॉलीमर्स के नाम से रजिस्टर्ड है, जो कि पॉलीमर्स और फुटवेयर से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट नंबर 89 मिस्टर जितेंद्र मदान के नाम से है, यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग ऑटोमोटिव कंपोनेंट से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। प्लॉट नंबर 91 मिस्टर राघव बंसल के नाम से है, जो कि यहाँ पर प्रिंटिंग और नॉन प्रिंटिंग मटेरियल से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। Plot number 92 M S Goyal sanitary and paints private limited, यहाँ पर medical trolley, operation theatre light, LED, medical beds को बनाने का कार्य भी किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर 94 एमआरएस सीमा साहनी के नाम से रजिस्टर्ड है, जो कि यहाँ पर आने वाले समय में बॉक्सेस और साथ साथ यहाँ पर बैग्स को बनाने का कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट नंबर 95 मिस्टर उपेंद्र जैन के नाम से यहाँ पर रजिस्टर्ड है, जो आने वाले समय में ऑल काइंड के अलाइड प्रोडक्ट को बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट नंबर 96 मिस्टर हर्ष मित्तल के नाम से रजिस्टर्ड है, जो इंजीनियरिंग प्रोडक्ट और प्लास्टिक प्रोडक्ट से जुड़ा कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट नंबर 98 यहाँ पर एवीएस ट्रेडर्स और एजेंट्स के रूप से रजिस्टर्ड है। यहाँ पर फुटवेयर से जुड़ा कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर निन्यानवे के अंदर एमएस राइज इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से है। यहाँ पर speakers, CCTV, allied product, mobile hand free और पावर बैंक्स को बनाने का कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर सौ एमआरएस मधु खुरबना और निशांत खरबना, यहाँ पर फुटवेयर और अलाइड इंडस्ट्री से जुड़ा कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर 101 मिस्टर मनीष जैन और मिस प्रीति जैन, जो कि यहाँ पर क्लियर इंफॉर्मेशन नहीं है कि किससे जुड़ी कंपनी होगी। इसके बाद प्लॉट नंबर 102 मिस्टर अमित बंसल के नाम से होगा और यहाँ पर मैनु प्लास्टिक की कुर्सियाँ और मॉड्यूल्स को बनाने का कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर 103 यह सतीश कुमार फुटवेयर इंडस्ट्री से जुड़ा प्लॉट होगा। Plot number 105 MS Chroma Plast private limited material handling से जुड़ा यहाँ पर कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर 106 मिस्टर अंकुश राठी, यहाँ पर स्ट्रेचिंग, फिनिशिंग, पॉलिशिंग और मार्बल्स ग्रेनाइट स्टोन से जुड़ा कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर 107 मिस्टर उमेश मित्तल, यह पॉलीमर फैब्रिक से जुड़ा कार्य होगा। Plot number 109 MS PK marketing company paper cutting से जुड़ा कार्य यहाँ पर किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट संख्या 110 जो कि सत्तरवा प्लॉट होगा, यह मिस्टर दीपक गोयल के नाम से होगा और यहाँ पर वायर्स से जुड़ा कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर 111 मिस्टर गुरमीत सिंह सैलजुआ, यहाँ पर रेडीमेड गारमेंट से जुड़े कपड़ों का भी कार्य होगा। इसके बाद प्लॉट नंबर 112 यहाँ पर M S R E wears private limited जो कि मैन्युफैक्चरिंग टेक्सटाइल से जुड़ा कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर 113 एमएस ग्लोब पॉलीप्लास्ट, यहाँ पर होम अप्लायंसेज यानी कि घर से जुड़ी चीजें बनाने का कार्य होगा। इसके बाद प्लॉट नंबर 114 एम आर श्यामलाल टालश्याम, यहाँ पर ऑटो पार्ट्स को बनाने का काम किया जाएगा। Plot number 115 M S glamour shoes private limited, यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग और फुटवेयर रिलेटेड प्रोडक्ट का कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर 116 यहाँ पर इंसुलेटेड सॉल्यूशन शीट्स का बनाने का कार्य भी किया जाएगा। Plot number 117 M S Shri Balaji Rotaplast private limited, यहाँ पर रोटा वाटर स्टोरेज टैंक्स को बनाने का कार्य होगा। इसके बाद प्लॉट नंबर 118 मिस्टर नीरज गुप्ता के नाम से होगा, जो वायर्स, केबल और पीवीसी एक्सेसरीज को बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट नंबर 119 मिस्टर अशोक कुमार गुप्ता, यह मैन्युफैक्चरिंग और, और वायर्स, वायर्स केबल से जुड़ी एक्सेसरीज को बनाने का कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट संख्या 120 मिस्टर नीरज गांधी के नाम से, जो कि यहाँ पर तारपिन से जुड़ी चीजें बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट नंबर 121 मिस्टर राजेश बंसल, यहाँ पर प्रिंटिंग, पैकेजिंग और बॉक्सेज को बनाने का कार्य होगा। इसके बाद प्लॉट संख्या 123 यहाँ पर मिसिज शिवानी गोयल और सुमित गोयल, यहाँ पर प्लास्टिक प्रोडक्ट से जुड़ा कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट संख्या 124 मिस्टर रवि कंसल, जो ईवा सीट से जुड़ा कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 125 महाशक्ति प्राइवेट इंडस्ट्रीज के नाम से है, यह फुटवेयर इंडस्ट्री से जुड़ा कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट नंबर 121 रोहित अब्रोल, ये टाइल्स डिजाइनिंग फिनिशिंग वर्क का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 128 मिस्टर प्रदीप प्रदीप जिंदल, ये कॉटन कोटेड फैब्रिक्स से जुड़ा कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या एक सौ उनतीस M S Bansal Polyplast private limited, ये पीवीसी कंपाउंड से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद बात करें मिस्टर मन, मनप्रीत सिंह बाल, ये प्रिंटिंग मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट संख्या 131 मिस्टर अशोक कुमार कटियाल फैब्रिक्स से जुड़ा कार्य करने वाले हैं IMT kharkhoda के अंदर। इसके बाद प्लॉट संख्या 133 एमएस श्री बालाजी एंटरप्राइजेज, ये फुटवेयर से जुड़ा कार्य इस क्षेत्र में करने वाले हैं। इनके बाद बात करें प्लॉट संख्या 135 परसोन गोयल, ये बॉक्सेस से जुड़ा कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 136 M R S Neha Goyal flour mill और अलाइड एक्टिविटी का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या एक सौ सैंतीस तरुण गोयल, यह एक मिशन की तरह ई रिक्शाज और इलेक्ट्रिक व्हीकल से जुड़ा कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या एक सौ अड़तीस राजकुमार बेरवाल और Vaibhav Berwal auto lubricant transformation oil industry से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। प्लॉट संख्या एक सौ उनतालीस miss Goyal sanitary paint private limited, ये सैनिटरी पेंट से रिलेटेड कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 140 मिस अलका गोयल फ्लोर और अलाइड प्रोडक्ट से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट संख्या 141 कंपनी जो होगी मेडिवियर प्राइवेट लिमिटेड होगी, ये drops made non woven fabric से जुड़ा कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 142 एमएस किनर्जी वेनुप्स लिमिटेड, ये यहाँ पर फैक्ट्री के मनुष्य बैटरी कंटेंट्स का वर्क करने वाले हैं। मारुति के आसपास के एरिया में प्लॉट संख्या 146, यहाँ पर MS Sahani India private limited, यहाँ पर ग्लव्ज, मास्क इत्यादि कैप्स को बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या एक सौ सैंतालीस M S K T S polymers, जो कि प्लास्टिक कंपाउंड से जुड़ा कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 148 मिस्टर संदीप दालमिया, ये यहाँ पर बात करें तो क्वालिटी से जुड़ा कार्य करेंगे। इसके बाद एक सौ उनचास एम एस सुनील कुमार गर्ग, ये नमकीन बिस्किट बनाने का कार्य यहाँ पर करने वाले हैं। प्लॉट संख्या 150 के अंदर M S K B corporation battery container से जुड़ा और बैटरी बनाने का कार्य होगा। इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ इक्यावन मिस्टर निशांत मित्तल और दीक्षांत मित्तल, ये मेटल से जुड़ा कार्य IMT kharkhoda में करने वाले हैं।
इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ बावन, यहाँ पर कॉनकॉर्ड इंडस्ट्री होगी, वायर और केबल से जुड़ा कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ तिरपन, यहाँ पर मिस्टर राजेश जैन और गौरव जैन के नाम से है, यहाँ पर बॉक्सेज को बनाने का कार्य भी किया जाएगा। प्लॉट संख्या एक सौ चौवन, मिस्टर अजय कुमार एंड रजनी गोयल और अंजलि सिंगल के नाम से है, यहाँ पर भी बॉक्सेज को बनाने का कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ पचपन, यहाँ पर एम एस सत्यम पॉलीकिंस के नाम से है, जो यहाँ पर टेक्सटाइल वर्क से जुड़ा, गारमेंट से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ छप्पन, M S future matter alloyed, यहाँ पर ऑक्साइड पाउडर से जुड़ा कार्य किया जाएगा। अब प्लॉट संख्या एक सौ सत्तावन, मिस्टर नितिन सिंगल, जो लुब्रिकेंट, मोबाइल ऑयल और ग्रीसी से जुड़ा कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ अट्ठावन, M R S Sardhana Kesrani, Shri Ashok Kesrani और कनिका केसरानी के नाम से होगा। प्लॉट संख्या एक सौ इकसठ, M S S G star drinks private private limited, ये सॉफ्ट ड्रिंक और जूस बनाने का कार्य करेंगे। इसके बाद IMT kharkhoda में प्लॉट संख्या एक सौ बैसठ, जो मिस्टर अभिनव बुद्धि राजा के नाम से होगा, यहाँ पर प्लास्टिक के खिलौने, टॉयज इत्यादि को बनाने का भी कार्य होगा। प्लॉट संख्या एक सौ तिरसठ, M S infinity Medikip India private limited, इस कंपनी के द्वारा यहाँ पर chair, walker, stick, nebuliser, BP monitoring machine बनाने का कार्य किया जाएगा। इसके बाद IMT kharkhoda में प्लॉट संख्या एक सौ सड़सठ के अंदर इलेक्ट्रिक और होम अप्लायंसेज से जुड़ा कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या एक सौ अड़सठ M S silver line incorporation के नाम से होगा। यहाँ पर टेक्सटाइल, फुटवेयर के अलावा और भी प्रकार का कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या एक सौ उनहत्तर यानी कि one sixty nine M S footwear private limited, यहाँ पर फुटवेयर उद्योग से जुड़ा कार्य होगा। इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ सत्तर M S S S polymers के नाम से होगा। यहाँ पर पॉलीमर्स कंपाउंड, मास्टर बैच और फुटवेयर इंडस्ट्री से जुड़ा कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ तिहत्तर एम एस इंपैक्ट प्रोमिसेस से जुड़ा कार्य होगा। यहाँ पर पेपर वर्क्स का कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या एक सौ चौहत्तर के अंदर रजनी गर्ग के नाम से कंपनी रजिस्टर्ड है, जो कि मैन्युफैक्चरिंग केबल और फ्लेक्सिबल कार्य करने वाले हैं। प्लॉट संख्या जो एक सौ पिचहत्तर होगा वो एम एस, बात करें तो यहाँ पर M S high pack films private limited के द्वारा होगा। यहाँ पर प्रिंटिंग, पैकेजिंग, फिल्म्स से जुड़ा कार्य किया जाएगा। इसके अलावा प्लॉट नंबर एक सौ छिहत्तर यहाँ पर राज आर्यंस एक्सपोर्ट के नाम से कार्य किया जाएगा, जो नॉन स्टिक वर्क्स का कार्य करने वाले हैं। प्लॉट नंबर एक सौ सतहत्तर यहाँ पर फुटवेयर से जुड़ा प्लॉट होगा। प्लॉट नंबर एक सौ अठहत्तर M S single Buildwell India limited के नाम से होगा। इसके बाद plot number 179 M S Bansal processing house होगा, जो टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट संख्या 180, यहाँ पर एम एस नेक्सस सॉल्यूशन का कार्य किया जाएगा। इसके अलावा प्लॉट संख्या एक सौ बयासी मिस्टर अर्जुन कुमार चक्रवर्ती, जो यहाँ पर आर्ट, इसके अलावा बात करें डायरेक्ट थर्मल इत्यादि से जुड़ा कार्य करने वाले हैं। प्लॉट संख्या एक सौ तिरासी मिस्टर जसप्रीत सिंह नंदा, ये आयुर्वेदिक कॉस्मेटिक हीना प्रोडक्ट से जुड़ा कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ चौरासी एम आर एस धर्मलता गोयल, जो यहाँ पर केबल्स और फ्लेक्सिबल फैंस को बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या एक सौ पचासी के अंदर M S A P industries company आएगी, जो फुटवेयर से जुड़ा कार्य करने वाली है। इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ छियासी एम एस एनालिसिस एंटरप्राइजेज से जुड़ी कंपनी आएगी। यहाँ पर ये कंपनियां भी अलग-अलग तरीके से कार्य करेगी। इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ सतासी के अंदर M S Paragon powder cable private limited company आएगी, जो यहाँ पर पाउडर केबल्स को बनाने का कार्य करेगी। प्लॉट संख्या एक सौ अट्ठासी मिस्टर नवीन जैन या स्टेनलेस स्टील से और एक्सेसरीज को बनाने का कार्य होगा। प्लॉट संख्या एक सौ नवासी शिवाय ग्लोबल, यहाँ पर पॉलीस्टार से को बनाने का कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या एक सौ नब्बे अमरीक बैटरी, बैटरियां बनाने का कार्य होगा। प्लॉट नंबर एक सौ इक्यानवे एम एस ऑक्सफोर्ड ओवरसीज को बनाने का कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या एक सौ बानवे मिसेज निष्ठा गर्ग, यहाँ पर फुटवेयर से जुड़ा कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या एक सौ तिरानवे एम एस नेवटेच इंडस्ट्रीज, यहाँ पर बात करें तो फार्मे अलग अलग प्लांट के अंदर एस एस कटरी किचन से जुड़े टूल्स को बनाने का कार्य होगा। प्लॉट संख्या एक सौ चौरानवे यहाँ पर मिस्टर हर्षवर्धन गर्ग, जो एलपीजी स्टोव्स को बनाने का कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट संख्या एक सौ पचानवे यहाँ पर मिस्टर सुरेंद्र कुमार गर्ग, ये वैल्यू एडिशन फर्नीचर फैब्रिक्स को बनाने का कार्य करने वाले हैं। इसके बाद IMT Kharkhoda में प्लॉट संख्या एक सौ सतानवे जो मिस्टर नवीन गोयल के नाम से होगा और ये नैरो वोवन फैब्रिक्स को बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या एक सौ अठानवे एम एस दया एंटरप्राइजेज होगा, जो ईवा मॉड्यूल फुटवेयर्स को बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या एक सौ निन्यानवे मिस्टर अजय कुमार गर्ग, यहाँ पर बिस्किट फैक्ट्री को बनाने का कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट संख्या 200 मिस्टर शशि कांत सिंगल, ये हाइड्रोलिक स्क्रैप रिसाइकलिंग मशीन को बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 201 M S Shagun fabrics product, यहाँ पर ईवा इंजेक्शन मशीन्स, ईवा फुटवेयर्स को बनाने का कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या 202 मिस्टर मनमीत सिंह साहनी, यहाँ पर रेडीमेड गारमेंट के कपड़े बनाने का कार्य होगा, यानी कि कपड़ों की फैक्ट्री लगाई जाएगी। प्लॉट संख्या 203 के अंदर Mister Mudit Singhal stainless steel से जुड़ा कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट नंबर 204 एमएस हरियाणा पॉलीचैम, यहाँ पर प्राइवेट पाइप्स इत्यादि मॉड्यूल को बनाने का कार्य होगा। प्लॉट संख्या 205 के अंदर एमएस सुशील कुमार जैन आप ये सैनिटरी से जुड़ा कार्य अलाइड प्रोडक्ट का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 206 एमएस एनसलीमा लाइफ साइंस लिमिटेड, यहाँ पर पाउडर इंजेक्शन, टैबलेट्स और कैप्सूल्स को बनाने का कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट संख्या 207 एमएस होटर्ड इंटरनेशनल फुटवेयर से जुड़ा ये उद्योग होगा। प्लॉट नंबर 209 के अंदर MS Ram Prakash private limited company होगी जो यहाँ पर मशीनरी पार्ट्स बनाने का कार्य करेगी। इसके बाद बात करें प्लॉट संख्या 210 की तो 210 अंकुर धीर के नाम से होगा। यहाँ पर सेटअप किया जाएगा और मैन्युफैक्चरिंग स्टील फेंसिंग वायर्स को बनाने का कार्य होगा। प्लॉट संख्या 211 राजीव दहिया के नाम से होगा। यहाँ पर मशीनरी के पार्ट्स बनाने का कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या 212 मिस्टर वरुण गोयल के नाम से होगा। यहाँ पर प्लास्टिक प्रोडक्ट से जुड़ा कार्य होगा। प्लॉट संख्या 213 प्रीमियम इंटरनेशनल होगा जो वैल्यू एडेड फर्निश बनाने का, फर्नीचर बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 214 ओम प्रकाश सिंगल के नाम से होगा जो आर्टिफिशियल डेकोरेटिव पर्पज से चीजें बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 215 मिस्टर देवेंद्र कुमार शर्मा, ये एलईडी सोलर से जुड़ा कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 216 की बात करें तो मिस्टर सज्जन कुमार ओम प्रकाश के नाम से होगा। ये यहाँ पर डिटेल शो नहीं की गई क्या काम करेंगे। प्लॉट संख्या 217 मिस्टर रामकिशन बात करें रामकरण स्वरूप मांगेराम के नाम से होगा। प्लॉट संख्या 218 यहाँ पर एमएस रॉयल बिल्डटेच के नाम से होगा और ये सैनिटरी और अलाइड एक्टिविटी से जुड़ा कार्य यहाँ पर करने वाले हैं। प्लॉट संख्या 219 संदीप गुप्ता के नाम से होगा। प्लॉट संख्या 220 मिस्टर मांगेराम स्वरूप मामचंद के नाम से होगा। प्लॉट संख्या 221 मिस्टर श्री जय भगवान स्वरूप श्री चंदगी के नाम से रजिस्टर्ड होगा। इसके बाद प्लॉट संख्या 222 की बात करें तो यहाँ पर एमएस मैकप्रेड एंटरप्राइजेज एलएलपी के नाम से होगा। ये फार्मा से जुड़ा प्रोडक्ट बनाने वाले हैं। प्लॉट संख्या 223 मिस्टर राजेश कुकरेजा के नाम से होगा। ये यहाँ पर बैग्स का निर्माण कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 224 मिस्टर इंद्रपाल सिंह के नाम से होगा। यहाँ पर प्लॉट संख्या 224 आईएमटी के अंदर बात करें ऑटो पार्ट्स को बढ़ाने का कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या 225 गौरव जैन और मनोज जैन के नाम से होगा। यहाँ पर स्ट्रिप सर्कल और अलाइड प्रोडक्ट्स को बढ़ाने का कार्य भी किया जाएगा। प्लॉट संख्या 236 मिस्टर संदीप कुमार और संजीव कुमार के नाम से होगा। यहाँ पर ब्रास फॉगिंग, ब्रास रोड और इत्यादि चीज़ों को बनाने का कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या 227 मिस्टर देवेंद्र कुमार गुप्ता के नाम से होगा। यहाँ पर वायर्स, केबल्स और पीवीसी प्रोडक्ट को बढ़ाने का कार्य होगा। प्लॉट संख्या 228 MS bright cable private limited के नाम से होगा और यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक केबल्स और वायर्स को बढ़ाने का कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या दो सौ उनतीस मिसेज रेखा गुप्ता के नाम से होगा और यहाँ पर केमिकल सोलेंट्री से जुड़ा कार्य किया जाएगा जो कि जूतों के लिए होगा। Plot number 230 M S I power batteries private limited होगा। यहाँ पर लिथियम बैटरी बनाने का कार्य किया जाएगा। अब बात करें प्लॉट नंबर 231 मिस्टर राकेश जैन के नाम से होगा। यहाँ पर शीट मेटल फैब्रिकेशन और कास्टिंग से जुड़ा कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या 232 मिस्टर सरे गोयल के नाम से होगा। यहाँ पर बात करें फ्लेक्सिबल पैकेजिंग और फैब्रिक से जुड़ा कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर 233 मिस भावना गेरा के नाम से है। 234 number plot M S V I P plastics के नाम से होगा। यहाँ पर प्लास्टिक प्रोडक्ट कंपाउंड को बनाने का कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट संख्या 235 मिस्टर सौरभ कपूर और गौरव कपूर के नाम से होगा। ये IMT Kharkhoda में प्लॉट नंबर दो सौ तिहत्तर को प्रेफरेंस दे रहे थे और यहाँ पर ऑटोमोबाइल से जुड़ा कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर 236 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर Raj Narayan export limited company के नाम से होगा। यहाँ पर stainless utility non sticky cookware बनाने का कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर दो सौ सैंतीस M S Ashish foils private limited के नाम से होगा और यहाँ पर प्रोडक्ट स्टील फैब्रिकेशन के नाम से बनाने का कार्य होगा। इसके बाद प्लॉट संख्या दो सौ अड़तीस एम आर तुषार गुप्ता के नाम से होगा, जो मॉडुलर फर्निश्ड और इंटीरियर वर्क बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या दो सौ उनतालीस M S and S steel private limited, जो यहाँ पर फुटवेयर बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट संख्या 240 राजेश कुकरेजा के नाम से होगा। ये घड़ी बनाने का और वाल घड़ी बनाने का कार्य यहाँ पर करेंगे। प्लॉट नंबर 240 सुधीर कुमार फ्लोर मिल और अलाइड एक्टिविटीज का कार्य होगा। प्लॉट संख्या 241 एम एस मिकोलुब इंडिया लिमिटेड, यहाँ पर लुब्रिकेंट ऑयल्स को बनाने का कार्य किया जाएगा। प्लॉट संख्या 242 के अंदर अगर बात करें मिस्टर अजीत गर्ग होंगे और ये मैन्युफैक्चरिंग और सैनिटरी हार्डवेयर से जुड़ा कार्य यहाँ पर करने वाले हैं। इसके बाद प्लॉट नंबर दो सौ तरतालीस M S Mitfas technology private limited से जुड़ा कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर 244 निधि गुप्ता के नाम से होगा, यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग बॉक्सेज का कार्य किया जाएगा। प्लॉट नंबर 245 एमआरएस मंजू कौशिक के नाम से होगा, मैन्युफैक्चरिंग और कोरुगेटेड बॉक्सेज से जुड़ा यहाँ पर कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर 246 यहाँ पर एमएस यूनिक एंटरप्राइजेज के नाम से जुड़ा एक प्लॉट होगा, जहाँ पर इंजेक्शन मॉडलिंग मशीन प्लास्टिक से जुड़ा कार्य किया जाएगा। इसके बाद प्लॉट नंबर दो सौ सैंतालीस यहाँ पर एमएस दीपाली गोयल के नाम से होगा, जो प्लास्टिक पाइप्स को बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट नंबर 248 यहाँ मिस्टर विवेक अग्रवाल के नाम से होगा, जो स्टील वेट्स और सिंक्स को बनाने का कार्य करेंगे। प्लॉट नंबर दो सौ उनचास M S M A M global के नाम से होगा, जो बॉक्सेज और पैकेजिंग से जुड़ा कार्य करेंगे। इसके बाद प्लॉट संख्या 250 मिस्टर अनुज गर्ग के नाम से होगा, जो फ्लोर मिल से जुड़ा कार्य यहाँ पर करने वाले हैं। अब ये लिस्ट ऐसे के ऐसे आगे बढ़ती चली जाएगी। आप पूरी लिस्ट को देखकर देख, देख सकते हैं वीडियो को कहीं पर भी रोककर कि कौन सी कंपनी किस प्लॉट नंबर में आने वाली है। और IMT kharkhoda के 144 पेजों के अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो नीचे शो हो रहे व्हाट्सएप नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करके ये पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। इसी के साथ आप पूरी वीडियो को देखते रहें और समझें कि प्लॉट कौन-कौन से प्लॉट्स में किस प्रकार 1574 कंपनियां अलॉट की गई हैं।